संजय वाच एव मुक्तवार्जुनह संख्ये रथोपस्थ उपाविशत विस्रिज्य सशरम चापं शोकसं विग्नमानसह संजय बोले इस प्रकार बोलकर अर्जुन रण भूमी में अपने धनुश बाण को त्याक कर रथ की गद्धी में चिंतित तथा दुखी मन से बैठ गया अर्जुन पूरी तरह से बिखर गया पूरी तरह से कॉलाप्स हो गया खुद कुछ कहने लाइक नहीं रहा असहाय हो गया इसलिए संजे हुआ अचा हुआ है संजे सूत्रधार है पीच पीच में आते हैं इसलिए सारी बात संजे ने बताई है अब जब बिमार होते हो डॉक्टर आपके पास आता है तो आप बताते हैं डॉक्टर साब रात को नेंद नहीं आई पेट खराब था थोड़ी से उल्टी भी होई ऐसा रहा रात को ऐसा था खुद बताते हो लेकिन जब आप बहुत ही ज़्यादा बिमार हो तो आपके साथ जो असिस्टेंट आया है वो बताता है बिल्कुल ने सो पाए रात थी बड़ा बुरा हाल सीना था क्यों कि खुद कहने में वो सक्षम नहीं है यहीं पर अरजुन का हल भी है अरजुन अब बात करने में सक्षम नहीं है इसलिए बात संजे के मुख से बहलाए और संजे सूत्रधार है दृतराश को बता रहे हैं और दृतराश के मन में लड़ू फूट रहोंगे कि शायद युद्ध ना हूँ शायद युद्ध ना हूँ क्योंकि दृतराश चाहता था कि दृतर्योधन बन जाए राजा लेकिन उसको नहीं पता यहां सामने कोन खड़ा है कृष्ण जी को नहीं समझ पाए लोग प्लीज पास समीप दीखत नहीं दृद गैसी दिन तुलसी संसार को भया मोतिया बित कृष्ण जी को बिलकुल नहीं समझ पाए सिर्फ पांच लोग समझ पाए भीश्म पिदामा द्रोणाचारे विदूर वेदवयास और करण अर्जुन में नहीं समझ पाए अर्जुन पूरी गिता जी देने के बाद अर्जुन जब युद खतम हो गया सब सेटल हो गया आया अर्जुन कहने लगा प्रवुक केशव युद से पहले बढ़ी अच्छी ची बाते बोली थी कहने रिपीट दोस्तिंस अगे नहीं रिपीट करें तो कृष्ण जी को नहीं समझ पा रहे हैं और यह होता है जो ग्रेट चीज होते हैं वह हमेशा थोक के भाव में नहीं होती मुस्ट एक्सपेंसिव जो वाचिस हैं उसका शहएद आपको नाम भी ना पता हो दुनिया की सबसे एक्सपेंसिव वाचिस को उसी है शहनाम ही ना पता हो को most expensive cameras जो है people don't know most exclusive जो चीज़े हैं बहुत कम लोगों पता हैं मैंने कहते हैं जो महंगी है वो exclusive नहीं पता है लोगों को नहीं पता हैं नार्मल वाचिस सब को पता है चीज़ जितनी घहरी हो उतनी कम लोग जाते हैं उतनी बिखरी होती है धूननी पड़ती है सोना अपने आपको जमीन के चारो होर कर देता उसको निकालना पड़ता है तो philosophy धूननी पड़ती है और उस philosophy को धूनने का हमारा प्रयास है तो गीता जी का यह 47 वा श्लोक आखरी श्लोक है पहले दहेगा और श्लोक के अंदर अर्जुन तोटली कॉलाप्स हो चुक है और इतना कॉलाप्स हो चुक है कि खुद बोल नहीं पाता और उसको कलाप्स होने के बाद संजे बता रहे हैं तो मैं summary देता हूं पूरी chapter 1 की अब आज यह chapter 1 का आखरी हमारा एपिसोड है next episode से हम chapter 2 शुरू करेंगे जब भगवान बोलना शुरू करेंगे इस अध्याय में भगवान जी ने एक श्लोक भी नहीं बोला तो इस अध्याय में मैं आपको इस एपिसोड में मैं आपको chapter 1 की summary दे रहा हूं और हर chapter के खतम होने के बाद मैं उस chapter को summarize करूँगा तो इस chapter में 47 लोक हैं जैसे के आपको पता है छे भागों में बाटा गया यह chapter छे भागों में बाटा गया पहला है धितराष्ट का संजे से प्रशन यह original नहीं है यह हमने अपने आपको समझाने के लिए अपने knowledge को clear करने के लिए उसके है हमारे गुरुजी ने किया मैंने तो नहीं किया हमारे गुरुजी ने इसको divisions करें अलग लग लग कहीं division है कहीं होने किये लेकिन जो मैं आपको division दे रहा हूं वो मेरे गुरुप आर्था सार्थी जी का division है तो छे portion में बंदा हुआ यह पूरा का पुरा द्याय है पहला पहला श्लोक जिसमें संधितराष्ट का संजे से प्रशन है दूसरा portion में दूसरे से ग्यार्वे श्लोक तक दुर्योधन दर्शाता अपने भय और अभिमान को भय भी है अभिमान दोनों हैं hot and cold दोनों चलता है दूसरे portion में दुर्योधन का धर्शाना भय और अभिमान को दूसरे से ग्यार्वे श्लोक तक तीसरे portion में आवान हुआ को अरव घबरा है शंक डोल मर्दंग बाजे बजे और को अरव घबरा है 12 से लेके 19 तक है तो पहला खंड जो है वो दुर्तराश का संजे से प्रशन है दूसरे खंड में दुर्योधन दर्शाता भय और अभिमान को दूसरे से ग्यारा तक तीसरे खंड में आवान हुआ को अरव घबरा है 12 से 19 तक बीस सेप्टीस तो चोथे खंड में भावना उने अरजुन को दो पूचाए नहीं दिस इंपॉर्टराश है अरजुन तयार था पूरी तरह से तयार था उसके माइन में गुस्सा भरा हुआ था और देखना चाहता था दुर्योधन के साथ दिने वाले को नहीं पूरी तरह से तयार था लेकिन भगवान जी नहीं चाहते थे कि अरजुन गुस्से से युद करे गुस्से से युद करे भगवान जी चाहते थे अरजुन इसलिए युद करे क्योंकि ये मर्यादा है ये धरम युद्ध है मैं आपको एक्चे जुरूर बताना चाहूँगा किसी का निरादर नहीं कर रहा हूँ बहुत सम्मान से बात कह रहा हूँ बहुत आदर है मुझे ये बात जिसनके बारे मैं कह रहा हूँ टेलिविजन सीरियल आये था महाभारत महाभारत सीरियल आये था जब ये सीरियल आये था उस समय हम विदानता अकैडमी में थे तो मैंने उस समय तो नहीं देखा लेकिन बाद में मैंने वीडियो उसमें देखा सीरियल महाभारत में भगद गीता में एक बार भी भगुद गीता में एक बार भी द्रौपदी का रेफरेंस नहीं दिया भगवान जी दे अब आइम रिंग इस इंपॉर्टन एक बार भी और वहां पे जब महवारे सीरिल दिखाया गया उसमें अर्जुन को भगवान कह रहे हैं गीता सब ग्यान के बीच में तुझे याद है अर्जुन इन्होंने द्रौपदी के साथ क्या किया था राक्टी सबा में तुझे याद है लक्षे ग्रह में भीम के साथ क्या किया था एक्चल में भगवान जी ने एक बार भी लक्षे ग्रह का भीम का और दुरापदी का रेफरेंस भी नहीं दिया रीजन है उसके पीछे यह वो रेफरेंस दे देते तो अरजुन एकदम राजी हो जाता युद्ध में लेकिन वो जब युद्ध करता तो गुस्दे से करता खुंदक से करता अब्लिगेटी जूटी से नहीं करता और भागवान जी नहीं चाहते थे कि अरजुन जो युद्ध करे वो खुंदक से करे वो गुस्से से करे ऐसे तो बहुत युद्ध हो हैं दुनिया में युद्धों की परंपरा है लेकिन ज्यादातर युद्ध ग्रीड के कारण हुए ज्यादा तर युद ग्रीड के कारण हुए ज्यादा तर युद लोब के कारण हुए या भाय के कारण हुए या क्रोध के कारण हुए लेकिन महावारत की जो लड़ाई है वो क्रोध के कारण नहीं है महावर्त का युद्ध, क्छासकर गीता जी में भग्वान जी का ग्यान है कि ये तु कर रहा है, इसलिए मत कर, गुस्से से कर रहा है, खुंदक से कर रहा है खुंदक से लड़ वाना बड़ा असान है लोगों को जी, बहुत असान है धर्म का नाम देदो, जाती का नाम देदो, वर्न का नाम देदो, लिंग का नाम देदो, सरूप का नाम देदो, भाशा का नाम देदो, जाती का नाम देदो, लड़ाई तो बहुत असान है जमिया में, भाशा के नाम पे लड़ा लो, पानी के नाम पे लड़ा लो, बिजली क से आई थी मैंने बताया था आपको I am trying to build up इस भगवान जी धर्म युद्ध चाहते थे नॉर्मल युद्ध तो बहुत असान है लेकिन महावार्त के सीरियल में अरजुन को उकसाने के लिए अरजुन को युद्ध में प्रेड़ा देने के लिए टीवी में यह दिखाया गया भगवान जी कह रहे हैं अरजुन को तुझे मालूम है इन्हों ने दृपधी के साथ कि जबकि भगवान जी ने एक बार भी गीता जी में दुरौपदी का रेफरेंस ही नहीं दिया खहना तो बहुत दूर की बात है रेफरेंस करना तो इंडरेक्ट तरीके से भी बताया की में है बहुत आसान, लोग short-term यूज करते है किसी को काम करवाने के लिए sweet- iets करते है logic reasons से नहीं आते है शौत अंब करते है जैसे कोई काम करवाना अपने पोते से बेचे से बच्चे Please, देहां कर देहा पलीओ, Emotions से थोडियर तो लोग मनांची हो जाएंगे, थोडियर तो मांच जाएंगे, लेकिन ज्यादा देर कीम सलती है Emotions की ज्यादा देर नहीं चलती बात Logic चलता, तर्क चलता, विचार चलता कितनी देर है Emotional बन के रहो गया आप बहुत Emotional होते हो आप death हो जाती है death होती है हम बहुत emotional होते है अच्छा emotional हो जाओ मत ले जाओ dead body को रखे रहो को गर पे will you? emotional हो जाओ मैं तो नहीं छोड़ूंगी इस body को no, you sacrifice the body why? emotion अच्छे है logic क्या है emotions पे logic कभी भी emotion emotion लॉजिक पे कभी भी हावी नउग हो जाए तो फिर वो खराब हो जाता है तरक विचार इंपावनाऊ से बेटी विदाई हो रही है बेटी की शादी हो रही है सब रो रही है बढ़ा अनुभव होता है बेटी की शादी की जब डोली जा रही होती है और वो साथ में वो का ते दे गाने लगाते दे भाविल क्य दुआइए लेती जा जा तुझे के सुखी संसार मिले रोन आज़ा तप्तर दो प्थर यो जसे थे ऑंप मेरी बेटी मेरी बेटी लड़का कह यह जाद ही तुसी रो रहा हो मैं लेके निहीं जाना एंदा जा तुसी रखला है नो, फिर ज्यादा रोएंगे, फिर ज्यादा रोएंगे, एमोशन ठीक है, लेकिन लॉजिक, आप रो रहे हो, ठीक है, बेटी विदाई हो रही है, रो रहे हो, लेकिन इसका मतली यह तोड़ी है कि अपने तर्क को छोड़ दो गए, यही हम करते हैं, अर अर्जिक को उपर किया, लेकिन उस महावारत सीरियल में, अर्जुन को लड़वाने के लिए, एमोशन का इस्तेमाल किया, विच फंडमेंटली, रॉंग विद फिलोस्फिय अव भगवद गीता, भावुक्ता को कभी भी परमोट ने करती है, भावना होनी जाए, भावुक अर्जुन की बड़ी तकलीफ है, शिगर्ट बहुत पीते हो, उसको छोड़ने के लिए अब जर्दा करने लगे, अब जर्दा खाने लगे, तोड़ा क्या, एक चीज छोड़ी दूसरी चीज पकड़ ले, तो भावना को तोड़ भावना नहीं है, भावना को तोड़ ग्य को सच्छा साबध करने का परितिंग करें, क्या कर एक उसे जस्टिफिकेशन चाहिए, लगातार दस लोकों में यही बात करता रहे, मैं नहीं करूँ, यह नहीं करूँ, क्यों करूँगा, कैसे करूँ, जस्टिफिकेशन, उस समय आर्गू करने की चुते हैं, इसलिए भग अप्शन, जीजन? नोबडी लाइक इमोशनल परसन, नोबडी लाइक कुई रोज आपको फोन करे, रोटी खाई, सब्जी खाई, पानी पिता, चर्थीऊ-ठा कै, रोज आपकी मा, बाप आपको फोन करके, आफिस में पूछे, प्रिक दुटी खारी, सब जिखारी, सोया राम से, रोज करे, क्यास लगेगा, इसा लगेगा? इसा रल्या एपी? नोबढ़ी लाइ इमोशनल परसने, ज्टी क्पर्संग है अब जुरूदर तो जरोगें वोगे आप चाहोगे जाए, लोगें पुद्धी को तो आपके कदर कब है जब आप लॉजिकल हो तरकव विचार विमर्ष लेकिन अरजुन को लाप्स है और उस collapse अरजुन को ठीक करने के लिए हम अगले एपिसोड से दूसरे शलोक में करेंगे दूसरे अध्या से करेंगे और यह दूसरे अध्या के बारे में बतादू सांख्य योग है दूसरे करें सांख्य शब्स संस्कीत के शब्स संख्या से निकला है एक systematic knowledge है इन दी में दू शब्राते अंक और संख्या एक दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, आणे, नो, तस, गेरा है एक तीन, पांच, सुख्या, इस, एक तीन, पांच, साथ, नो, गेरा, आए 10, 9, 8, 7, 6, 5 संख्या, 1, 85, 6, 73, 25, 26 यह संख्या नहीं है यह अंख्या है When numbers are written in the systematic way, when the numbers are written in a systematic way, it is known as a संख्या When numbers are written in haphazard way, जब numbers को आप बेतरतीब लिखते हो, तो वह अंख्या बन जाते है तो knowledge जब systematically दी जाए, knowledge systematically दी जाए, तो ग्यान को संख्या योग बता है एक और मतलब है, संख्या संस्क्रित की, संख्या जो है, वो कपिल मुनी जी का ग्यान है Hindu school thoughts में six schools of thoughts है नयाय, मिमामसा, विशेशिका, विदान्ता, पितांजली और संख्या संख्या एक school of thoughts है, जयसे पितांजली और संख्या और संख्या और संख्या विशेशिका, विदानता एक school of thoughts है गीता जी के महिमा क्या है? गीता जी ने छेओ स्कूल आफ थाट्स को अंदर नी चोड़ा है गीता जी में पितांजली भी है, सांग के भी है, निया भी है, में अमामशा भी है विदानता तो है ही है तो अब हम निया सफर करेंगे अगले एपसोड से जब भगवान जी है, दूसरे श्रूप में अपनी वहानी को शरुवात देंगे लेकिन गीता जी की शरुवात होगी दूसरे धह के 11 में श्रूप से जहां अरजुन सही तरीके से समझाने और समझने के कोशिश करेंगे और हम एक ऐसी जर्नी में चलेंगे हमें एक ऐसी जर्नी चलेंगे जो आपकी जिन्दगी बदल सकती है हजारों लाख को करोडों लोगों की जिन्दगी बदली है गीता जी, महत्मां गांदी जी ने तो खुद कहा था जब मैं बहुत परशान होता हूं, दुक्य होता हूं तो मैं गीता जी का साहरा लेता तो गीता जी का यह अध्याय आज हम इसी बात से विराम करते है हमारे यह परमपरा है कि जब भी कोई हम अध्याय खतम करते है तो उसका पहला श्लोक के इकठा हम पढ़ते है इसलिए पढ़ते है क्योंकि इस संकल्ब से कि आज अध्याय खतम नहीं किया इसको दुबारा करेंगे तो पहले अध्याय का पहले अध्याय का पहले अध्याय करें पढ़ते हैं कुरुक्षेत्र की पवित्र भूमी में कत्रित हुए युद्ध को चाहने वाले मेरे तथा पांडु पुत्रों ने क्या किया?